हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। मैं Priti Mishra आप सभी का स्वागत करती हूँ इस छोटे से प्यारे से चैनल p2 education में। आज मैं आप लोगों को हिंदी की पाठ्यपुस्तक क्लास 9 मीराबाई की भजन एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। उम्मीद है आप सबको वीडियो अच्छी लगेगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो चलिए हम मीराबाई का पहला स्टेंजा देखते हैं। हरि दे हरिया जन रो पीर, द्रौपदी री लाज रखिया दे बढ़ाया चीर, भक्त कारण रूप नरहरि धरिया आप शरीर, बुरता गजराज रखिया कहिया कटिया कुंजर भीर, ताशी मीरा लाल गिरधर हरा हरा हमरी पीर। तो इसमें मीराबाई क्या कहती है, हरि दे हरिया जन रो पीर, मतलब हे हरि आपने अपने भक्तजनों का संकट हरा है। हरि मतलब श्री कृष्णा, जन मतलब भक्तजन, वीर मतलब संकट। तो मीराबाई कहती है कि हे हरि आपने अपने भक्तजनों का संकट दूर किया है, उनकी पीड़ा को दूर की है। मीराबाई कहती है कि द्रौपदी री लाज रखिया दे बढ़ाया चीर, मतलब जैस, जिस प्रकार आपने द्रौपदी की लाज रखी, उनका आप सभी जानते हैं जब दुशासन भरी सभा में दुशासन द्रौपदी की वस्त्र चीर हरण कर रहा था तो श्री कृष्णा ने उनकी लाज की रक्षा रखी थी, उनकी रक्षा की थी, उन्हें बचाया था। भक्त कारण रूप नरहरि धरया आप शरीर, भक्त कारण। तो आप लोगों को स्टोरी पता है कि नहीं, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी। भक्त कारण प्रहलाद जो श्री विष्णु भगवान जी का बहुत ही बड़ा भक्त था, तो भगवान ने उनकी नरसिंहा का रूप धारण कर भगवान विष्णु ने उनकी रक्षा की थी। किससे की थी? उनके ही पिता हिरण्यकेशव से। उनके जो पिता हिरण्यकेशव थे वह एक राजा थे और उन्होंने अपनी घोर तपस्या के कारण भगवान विष्णु से वरदान, वरदान पाया था और उन्होंने वरदान में मांगा था कि हे ब्रह्मा जी मुझे ऐसा वरदान दीजिए कि मैं आजीवन मुझे कोई ना मार सके और मैं अमर अजर अमर रहूं। उन्होंने भगवान ब्रह्मा जी से ये वरदान लिया था कि मुझे आप यह वरदान दें कि मुझे दिन में ना, ना ही कोई मुझे दिन में मार सके, ना ही रात में, ना ही कोई मुझे घर पे मार सके और ना ही बाहर, और ना ही कोई मुझे अस्त्र से मार सके और ना ही शस्त्र से। तो ब्रह्मा जी ने उनकी घोर तपस्या के कारण उन्हें वरदान दे दिया था। तो हिरण्यकेशव जो थे अपने आप को राजा भगवान मान, मानने लगे थे और वह किसी से भी नहीं डरते थे और ना ही वो विष्णु भगवान को मानते थे, ना ही उनकी आराधना करते थे। तो उनका ही जो सबसे छोटा पुत्र था प्रहलाद, वह भगवान विष्णु का बहुत बड़ा भक्त था। वो बचपन से ही विष्णु भगवान का पूजा पाठ आराधना किया करता था, उनकी ही भक्ति में लीन रहा, लीन रहता था। तो जो तो इसी के कारण जो हिरण्यकशिपु थे वो अपने पुत्र प्रहलाद को मारना चाहते थे और उनकी ही रक्षा विष्णु भगवान नर नरसिंहा का रूप धारण कर उनकी रक्षा करते हैं। बुढ़ता गजराज रखिया कटिया गुंजर वीर। बुढ़ता मतलब डूबता हुआ, गजराज मतलब हाथी, डूबता हुआ जो हाथी था उनकी रक्षा की थी किसने? विष्णु भगवान जी ने। गुंजर मतलब भी हाथी होती है और वीर मतलब संकट। तो इसके पीछे भी एक स्टोरी है। जो ये गजराज मतलब गजेंद्र जो रहते हैं वो पहले हाथी नहीं रहते हैं, वो पहले एक राजा हुआ करते थे। वो श्राप के कारण उन्हें हाथी बनना पड़ता है। तो उन्हें श्राप कौन देता है? उन्हें श्राप एक ऋषि मुनि उन्हें श्राप देते हैं। और क्यों देते हैं? क्योंकि वह एक राजा रहते हैं और वह अपनी प्रजा की रक्षा ना करके अपनी राज्य सिंहासन को ना संभाल कर एक जंगल पे आके तपस्या करते हैं भगवान विष्णु के लिए। तो उन्हें ऋषि मुनि ये श्राप देते हैं कि तुम गधे हाथी की भांति जंगल पे बैठे हो, मैं तुम्हें श्राप देता हूँ कि तुम इसी हाथ जंगल पे एक हाथी की भांति भटकते रहोगे। तो वो इन्हीं श्राप के कारण एक हाथी का रूप लेते हैं और जंगल पे अपना जीवन व्यतीत करते रहते हैं। एक दिन जब उन्हें बहुत प्यास लगता है तो उनके साथ कई अन्य हथनियाँ भी रहती हैं। तो वह पानी पीने के लिए सरोवर के किनारे जाते हैं। तभी जब वो सरोवर से जल पी रहे होते हैं तब गजराज क्या होता है, उसमें डूब जाता है और मगरमच्छ उनके पैरों को टान कर उन्हें अंदर लेके जा जाने लगता है। तब वो अपने आप को बचाने की बहुत प्रयास करता है और उनके साथ जो अन्य हथनियाँ रहती हैं वो भी उन्हें बचाने का बहुत प्रयास करती हैं, परंतु वो उन्हें बचा नहीं पाती। तब गजराज क्या करते हैं, अपने भगवान अपने विष्णु जी को याद करने लगते हैं और बोलते हैं, हे प्रभु आप ही मेरी रक्षा कीजिए, और विष्णु भगवान की आराधना करने लगते हैं। उसी वक्त भगवान विष्णु आकर गजराज को बचाते हैं, मगरमच्छ को मारकर गजराज की रक्षा करते हैं। दासी मीरा लाल गिरधर हरिया हमरी पीर। तो मीराबाई क्या कहती है कि हे प्रभु मैं आपकी दासी हूँ, मैं आपके ही शरण में रहना चाहती हूँ, आप मेरी भी पीड़ा मेरी भी संकट को दूर करिए। तो चलिए बच्चों अब हम भजन का दूसरा भाग देखते हैं। तो मीराबाई क्या कहती है, पग पान घुंघरू नाचिया रे, लोग कहिया मीरा बावरी सासू कहिया कुलनासी रे। तो इस लाइन का मतलब क्या है, पग, पग मतलब क्या होता है, पैर। तो मीराबाई पैरों में घुंघरू बांध कर नाच नाचने लगती है। श्री कृष्ण की भक्ति में वो अब पैरों में घुंघरू बांध कर नाचने लगती है प्रेम भक्ति से। उनके लिए मंदिर में जाकर वो नृत्य करती है तो लोग कहते हैं कि मीरा बावरी हो गई है। लोग कहिया मीरा बावरी, बावरी मतलब पगली हो गई है, श्री कृष्ण के प्रेम पे दीवानी हो गई है। और सासू कहिया कुलनासी रे, सासू कहिया कुलनाशी रे का मतलब उनकी मीराबाई की जो सासू माँ थी वो उन्हें कुल नाशिनी कहती थी। कुलनाशी मतलब जो कुल की मर्यादा का नाश कर देता है, मतलब ख़त्म कर देता है, जो अपनी कुल की मर्यादा को नहीं मानता है। और उनकी सासू माँ ऐसा क्यों कहती थी? क्योंकि मीराबाई जो थी वो साधु संतों के साथ श्री कृष्णा की आराधना किया करती थी, उनके प्रेम भाव के लिए नृत्य किया करती थी, उनके भजन कीर्तन किया करती थी। वीक रो प्याला राजा भेजिया पियो मीरा हासी री, तन मन वरिया परिचरणा में दर्शन अमृत प्यासी री। तो इस लाइन का मतलब क्या है? वीक, वीक मतलब होता है विष। रो प्याला राजा भेजा, जो मीराबाई के जो ससुर थे राजा राणा राणा, उन्होंने क्या किया था, मीराबाई के लिए विष का प्याला भेजा था। तो मीराबाई ने क्या किया, वो जो विष का प्याला था उसे खुशी खुशी मीराबाई पी गई। हंसते हंसते मीराबाई ने उस विष का प्याला पी लिया। और वो तो श्री कृष्णा की बहुत बड़ी भक्त थी, तो श्री कृष्णा ने, श्री प्रभु गिरधर नागर ने उनकी भी रक्षा की, उनकी जान बचाई। जब वो विष हंसते हंसते जब मीराबाई ने विष पी लिया था तो वह उस विष को पी के मरी नहीं, अजर अमर हो गई। तो वो क्या कहती हैं, तन मन वारिया परिचरणा में दर्शन अमृत प्यासी रे। तन मन मतलब अपना तन मन, वारिया मतलब वो अपना तन मन श्री कृष्णा पे निछावर कर दी थी। तन मन वारिया परिचरणा, चरी चरणा मतलब चरणों में, प्रभु के चरणों में उन्होंने अपने तन मन को निछावर कर दिया था, अपने आप को निछावर कर दिया था और सिर्फ प्रभु के दर्शन की अमृत पाने के लिए तरसती थी। वो बस उनका अमृत क्या था, प्रभु श्री कृष्णा का दर्शन ही उनका अमृत था और उन्हें पाने के लिए वो तरसती थी। वो अपना तन मन धन सब कुछ श्री कृष्णा पर निछावर कर दी थी। तो लास्ट लाइन देखिए, मीरा बोलती है, मीरा के प्रभु गिरधर नागर थारी शरणा आशिया रे। मीरा के प्रभु गिरधर नागर कौन थे? श्री कृष्णा जी थे। तो मीरा कहती है कि हे मेरे प्रभु गिरधर नागर, मैं तुम्हारी शरण में आ गई हूँ, इसलिए मेरी रक्षा अब आप ही करेंगे और मेरी रक्षा अब आपके ही हाथों में है। तो चलिए बच्चों, हम लोग तीसरा पैराग्राफ देखते हैं। मीराबाई क्या कहती है, राम नाम रस पीजे मनुआ, राम नाम रस पीजे, तन कुसुम सत्संग बैठ नीत हरि चर्चा सुन लीजे, काम क्रोध मत लोभ कु पाहा चीज सुतीजे, मीरा के प्रभु गिरधर नागर ताही के संग भीजे। तो मीराबाई क्या कहती है, राम नाम रस पीजे मनुआ, राम नाम रस पीजे, मतलब राम नाम का रस मनुष्य को बोलती है। मनुआ मतलब मनुष्य लोगों को वो बोलती है कि आप लोग राम नाम का जाप कीजिए, राम नाम का रस पीजिए।
तज कुसुम सत्संग बैठ। तज कुसुम मतलब बुरी संगति को छोड़कर सत्संग बैठ मतलब अच्छी संगति में बैठिए। अच्छी संगति के बुरी संगति को छोड़कर अच्छी संगति के लोगों के साथ रहिए। नीत मतलब सदा हरि चर्चा सुन लीजिए। हरि मतलब श्री कृष्णा की चर्चा कीजिए। बुरी संगति को छोड़कर अच्छी संगति के साथ बैठिए, हरि नाम का चर्चा कीजिए। काम क्रोध मद लोभ को बाहा चीज से सु दीजिए। काम क्रोध मद लोभ मतलब मीराबाई कहती है कि आप अपने मन से क्रोध, लोभ, मोह, माया ये सबको दूर करके बाहर चीज जो दीजिए मतलब इन्हें अपने मन से दूर कर दीजिए और राम नाम का चर्चा कीजिए, प्रभु की आराधना कीजिए। मीरा के प्रभु गिरधर नागर ताही के रंग में भीजे। मीराबाई कहती हैं कि जो मीरा के प्रभु गिरधर नागर हैं, श्री कृष्णा हैं, उनके रंग में उनसे प्रेम कीजिए, उनके प्रेम में ही आनंद है, उनके प्रेम में ही सुख है, मीराबाई ऐसे कहती हैं। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग भजन का फोर्थ स्टेंजा देखते हैं। यहाँ मीराबाई क्या कहना चाहती हैं? चालो मण वह जमुना का तीर, वह जमुना का निर्मल पानी शीतल होया शरीर। बंसी बजया कान्हा संग लिया बलवीर, मोर मुकुट पीताम्बर सोया कुंडल झलकिया हीर, मीरा के प्रभु गिरधर नागर कीर संग बलबीर। चालो मन मतलब मीराबाई कहती हैं कि हे मेरे मन चलो, जमुना का तीर मतलब यमुना के किनारे, वह यमुना के किनारे जहाँ जिनका पानी, जिसका पानी निर्मल है, शीतल है, जिस, जिस, जिससे मन शीतल हो जाता है, शरीर शीतल हो जाता है, उसी यमुना के किनारे चलो जहाँ बंसी बजिया कान्हा संग लिया बलबीर। बंसी बजिया कान्हा मतलब श्री कृष्णा जो यमुना के किनारे बंसी बजाते हैं, अपने भाई बलराम को लेकर बंसी बजाते हैं, खेलते हैं, उसी यमुना के किनारे चलो। मोर मुकुट पीताम्बर सोया कुंडल झलकिया हीर। मोर मुकुट पीताम्बर मतलब श्री कृष्ण जो मुकुट पहनते हैं, जिन पे मोर लगा रहता है, वो मोर मुकुट पीताम्बर सोया कुंडल झलकिया हीर। सोया कुंडल मतलब जो हीरे के भांति कुंडल, जो कुंडल मतलब कान का, हीरे का कान का जो श्री कृष्णा पहनते हैं वो। और मीरा के प्रभु गिरधर नागर कीर संग बलबीर मतलब मीरा के जो प्रभु गिरधर नागर थे, जो अपने भाई बलराम के साथ अन्य गोपियों के साथ भी यमुना के किनारे खेलते रहते हैं, वही मीराबाई कहती हैं। तो इसी के साथ पोएम यहीं समाप्त होता है। उम्मीद करती हूँ आप सबको समझ आया होगा भजन। तो चलिए हम कुछ इम्पोर्टेंट शब्दार्थ देख लेते हैं। जन, जन मतलब जन, भक्त जनों को मीरा कहती है जन। चीर मतलब वस्त्र, वीर मतलब संकट, नरहरि मतलब नरसिंह। श्री विष्णु जी जब नरसिंह का रूप धारण करते हैं, वह नरसिंह, नरसिंह मतलब आधे उनका शरीर जो रहता है वो मनुष्य का रहता है और सर शेर का रहता है नरसिंह। बूढ़ता मतलब डूबता हुआ, राख्या मतलब बचा लिया, कुंजर मतलब हाथी, पीड़ मतलब पीड़ा, जमुना मतलब यमुना, तीर मतलब किनारा, बाबरी मतलब पगली, दीवानी, ये दीवानी है, ठीक है। रस मतलब आनंद, मनुआ मतलब मनुष्य, कुसंग मतलब बुरी संगति और नीत मतलब नित्य, नित्य मतलब सदैव मतलब ऑलवेज। तो उम्मीद करती हूँ आप सबको भजन समझ आया होगा। तो इसी के साथ ये भजन यहीं समाप्त होता है। थैंक यू, जय हिंद।